हेलो गाइज वेलकुम बेक टो माई चैनल शर्णम खॉजी वाइप कैसे हैं आप सब वो तो आप सब अच्छी होंगी मैं अभी अच्छी हूँ तो मुझे अभी थोड़ा सा टाइम हो गया मैं अभी टारेस से वीडियो सूट करके आ गई हूँ आप सोचे में यह चूडिया म आपको मैं अपना क्वाटर दिखाऊंगी और बहुत ही डिमांडिंग भी है बहुत जारे लोगों के मैसेज हैं कि अपना होम टूर कराओ तो बस वही कोसित है कि मैं आज आपको अपना घर दिखाती हूँ थोड़ा सा प्री हूँ आज क्योंकि आज मैंने एक ही सारी का सू किया है आज रिल्स तीन-चार रिल्स बनाई है बस ज्यादा नहीं तो बस अभी मैं आपको दिखाती हूँ स्टार्ट करती हूँ अपना क्वाटर कैसे मैंने मैनेज किया हूँ है क्वाटर तो फिर चलिए पर ज्यादा टाइम डिस नहीं करूंगी वीडियो लंबा हो जिसमें मैंने इस तरीके से कुछ लगा रखा है मैं आपको दिखा देती हूँ यह एंट्रेंस यहां से मतलब एंट्री करते हैं और यह इंवर्टर लगाया हुआ है उसके उपर ही मैंने यहां क्योंकि मैंने सोचा कि यहां आते ही सबसे पहले यह रखे होने चाहिए तो य यह उन्होंने यहां दिया था लो मैं इसको लेकेल चलती है अपने साथ में यह रहते हैं और यह जो आप देख रहे हैं यह एक box मैं आहको दिखा धती हूँ यह बॉक्स है स्टोरेज बॉक्स है यह सब्सक्राइज द्खण़ कर लिया है ताकि यहां पर बैटने के लिए भ और यह तो टेडी इस तरीके से बनाया हुआ है यह और उसके माल में आपको दिखाती हो यह है यहां पर विंडो यह देखो यह से बहार की हवा आती है देखो अच्छी हवा रही है अभी भी तो मैं इसको बंदी रखती हो क्योंकि बहुत जादा गंजियों मेरा आती है कभी लगता है तो होल देटिव हावा अगएर अगरा के लिए और यह मैंने लगाया होगा है यहां पर डेखो यह यह देख इस मिरर में बनाती हूं मैं रीन्स वगराः ओर जो भी मिल्को दगता है आपने देखा ही होगा तो यह मिरर यहां लगवा लिया था और यह तो तो अगर आप चाहते हैं तो मैं सारी चीजे आपको चेयर करोंगे कैसे आपको फ्रिज में समान रखना एक जो अलब में तक रह सके और यहां से एक गालरी टाइप का है जिसके इस साइड में है आपको यह फुट मैट देखो आप में पढ़े वना बात मैट हैं तो आप समझ तो यह मैंने कार्टन से ढख दिया है कि यह क्या है बहुत ज्यादा ही यहां पे गंदा सा हो गया था यह जो निकल जाता यह पुट्टी वगेरा की पेंट लाके डख लीा है और यह सामने एंगे तो मुझे थोड़ा सा अनकंफुर्ट Fel होता था कि यह वासुरूम और यहा इस तरीके से तो मैदे करण लगाकर इस तरीका से इस गालरी को सेफ कर लिया ये है फस्ट रूम मैं आपको दिखा हूं यहां से तो यह है CV का रूम और जो स्टार्टिंग से मेरे साथ जोड़े हैं वो जानते होंगे कि CV का फेवरेट कलर है यलो तो मोस्तली मैं जो भी चीज़ें होती हैं उसके रूम में यलो कलर भी चूस करती हो तो ये तो है बैड उसका सोता तो वो नहीं है अगर आपको अच्छे लगे कोई भी चीज तो आप पूच सकते हैं कमेंट कर सकते हैं तो मैं आपको इनका लिंक मैंशन कर दूंगी तो यह भी एक बिंडो है यहां पर बट मैंने इसको जाली इसका अबंद कर रखे हैं वागी बाहर से यह उपन है लेकिन इसका जाली मच्छर वगर आते हैं इसलिए मैंने इसको कर लिया इस तरीके से और यह जो रखे हुए हैं यह कूर कूरे यह सब यह मेरे फेबरेट हैं दीकान 아니에요 को आपर आप्टोप पर आपकिन की सिवी का लगाता हैं यह संत्री में wow किर एक नदेश आप्ने आपक्तों निकाल नहीं को निकालना होता न मैं आप कुछ तरीकस सिर अवा यह कूआ है आप तरयी यह दिखा हो justement, और यह तो जो जोबी और यह यो ability सट व्य मेरे अ वो गंदियों चाहती ही वो यहां इनको हैंक कर देता है और जो ठीक से फिर मैं जब दूस देती तो मैं वहां लगा देती हूँ आप देखो उसका समान आपको सारा बेवस्थत मिलेगा यह मैंने नहीं किया है वाइगाड वही वो देखो उसका कौन बैठा हुआ है यहां पर यहां करते हैं पूजा बैठके तो मैं यह आपको पास से दिखा हूँ यह देखो यह है मंदिर यहां पर बहुत सांती मिलती है यहां बैठके क्यूंकि बैठके कूजा करने में बहुत सारे लोग को सुड़ा उचा रखना था खड़यों के आतिने यह सब जो कुछ लोग आ मंदिर यहां लगाया हुआ है तो हम आराम से यहां बैठके पूजा करते हैं यह पर्मनिंट हमारा तो इस रूम में बस इतना ही इस रूम में ऐसा ही यह देखो आपको पूरा वहार से ठीक समझाएगा अब यह यहां से स्टार्ट होता है यह सीधा में आपको किचिन में ल जाने यह कुछ रूबित गणंडी तुछुर्स कहली आपको करने तो यहां पर के लिए हुआ इस में लगा गा दूगी यहां force में अपने शमाने यहां पर अब यह लगा यहां लगा लिए है यह है मेरी गैस मैंने आज ना मंगलवार है फास्ट है फोजी साब का रुसका इसलिए यह ऐसे रखा हुआ है कडाई मैंने अभी वास्मेकरेश में मैंने सुबह ना फ्राइ की थी तो यह कुछ इस तरीके से है मेरी किचिन यह देखो यहां में यह सब्जियों जो वैसे गरम करना पड़े कर मैं दूद यहीं रखती हूं कि मुझे फ्रेज में स्मेल लगने लगती है तो ज्यादा दूद में फ्रेज में यूज नहीं करती रखती लिए तो यह वस इस तरीके से मैंने कुछ लगा रखा ऊपर यह लगा रखे हैं मैंने यह ऐसे रब्बे डाल व अब जाए लगा लिया है तो मुझे कुछ भी इदर उदर होनी के जरूवत नहीं पड़ती है रिशी किछिन के कपडे जो मुझे बहुत जरूवत रहते हैं तो आदे तो अभी गंदे पड़े हैं तो आदे मैंने रख रखे हैं तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने इस निकालती हूं तो चलो अभी यह वस थी किछिन जैसा भी जो भी आपको लगाओ कमेंट में बता दे ना और मैं आपको पिंदो नहीं दिखाई ना बाहर यह यह यहां से ना गिलेरी आजबती है इसलिए मैंने इसको यहां पर असे कर लिया है आपको दिखाऊं क्या उपन क लगा हुआ है उपर वस उसको मैं कर देती हूं इस तरी से उपर की देखो यह असी हालत है वाट नीचे की तो मैंने मैंने इस कर लिये धूद के साफ साफ कर करके इसको पूरा और बागी कुछ ऐसा है लाइट आफ कर देती हूं बिल आता है और यह है मेरा रूम मादलाओ यह हम पती-पत्नी का रूम है और सबसे पहले तो यह देख लो आप यह है मेरे काम के प्रोड़क्ट जो बस इन में मेरी दिंदी की निकल रही है कि सुबह से घर का काम करके इन में लग जाना पड़ता है तो यह कॉलबरेशिन प्रोड़क्ट है जो अभी मैं नहीं कर अब आपको ऐसे लग रहा होगा कि मैंने इतने किंग साइज बैट सीट क्यों डाली हुई है तो इसके भी अंदर एक गौलमाल है मैं आपको दिखा हूं यह मैंने अपने सारे बाक्स और वैसे समान जो है यह दिखू इसके अंदर सारा कुछ मैंने भर दिया है सारे बॉक् इसलिए मैंने इसको ऐसे किंग साइज वाला बैट सीट इस पर यूज किया हुआ है और यह है मेरा स्टोरेज बॉक्स जिन में मैं समान पस ऐसी भढ़ देते हूं इंसंट मेरे को जल्दी वाजी रहती है क्योंकि वीडियो गनाने के बाद तुरंट से रखने का मननी करता ह तो यह कुछ जॉल्री वाज ऐसे फिर में पर टाइम बहुता है तो मैं बढ़ लेती हूं फिर आराम से तो यह इस तरीके से और यह है मेरी अलमारी जिसमें आपको सारा समान मेरा ही मिलेगा और जो भी घर की विए उसका पढ़ा होगा मैंने काफी टाइम से देखना है यह प्रॉडक्ट में कर चुकी होती हूं ना वह वाले मैं यसा अणि heutकर के रखकली हूं पर जब घर जाओंगी तो इनको ले जाओँगई यह मेरा जो भी है पूरा कभाड़ा जैसा मेरा ही है और यहां पर मेरे कुछछ यूज़ वाले कपड़े हैं यह इतने ही मारत तो इस कर दो करा तो उतना टाइम नहीं होता है नाच हम भागते वीडियो बनाते हैं और इस तरीके से यह है इसका गेट मैं आपको दिखा दूँ और यह गेट की पीछे मैंने दो हैंगर लगा रखें जिसमें फॉजी साफ अपने आंके कपड़े टांग देते हैं तुरंट से ताकि यहां बिश्तर पे फेके ना फेकते तो फिर भी है वो आज तो मैंने ऐसे आपको साफ दिखा दिया है कोई आने का था इसलिए मैं आज आपक कि सबसे खुबचूरत जगे सबसे भूब सुर्ण जगे जहां मेरे मेरे को सुकून मिलता है वैटके तो यह है मेरा गार्डन में बालकनी है तो हैं यह भी के रोऊं का था रहके दोनों ऐस तरब से आ सकते हैं बालकनी में और वह निच्छे देखो आप तो वह गाड़ी त तो इस तरीके से यह है बाल के लिए जहां मैं कभी रील भी सूट कर ले दिया हूं मेरे को यहां सुबा साम बैटने में इतना अच्छा लगता है इसलिए मैं और यह मेरा कूलर जो की पूरी तरीके से तूट चुका है मैंने पहले दिन ही कूलर लगाया था तो यह स्टैल दूसरा कूलर लगाना पड़ेगा तो मैंने सोचा कि अभी यह सीजन चल जाएगा अभी नेक्स सीजन लगाओंगी तो यह मैनी प्लांट तुलसी मा जो की मैंनी तीसरी बार लगा ली हूँ पता नहीं क्यों नहीं रुक रही हैं अब मैं सोच रही हैं कि मेरी मम्मा आने व आपने देखे होंगे ना पुराने ब्लागों में लेके आई थी तब इसी के लिए तो यह तो चार पाई हमें मिलती है और यह मुझे मैंने आडर किये थे यह दोनु यह उससे अमें से और किये थे तो यह बस ऐसे मेरा रूम यहां से और यह मैं आपको नहीं दिखाया तो यह मेरी ड्रेसिंग टेबल है यह देखो मैं यह लुकिंग मिरर है मेरा यहां से मैं त्यार हो जाती हूँ और बस अभी कृषिन आपको दिखा दी तो यह था फाइन मेरा घर कैसा लगा आपको आप जल्दी से कमेंट करके बताओ और फिर मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स कार्वार अपसे प्रहां आपको आपकी करहा हुआ आपकी.